अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें डंगल प्ले अब राधी का तुम ठीक तो हो अभी अगर रादिका को कुछ हो जाता तो गेहरी चोट लग जाती, तो क्या करते हैं आप? वा देवर जी वा देवरानी जी के लिए आप अपनी ताई जी से इसनी उची गवान में बात कर रहे हैं देखा गोलो जी आपने आपके सामने आपकी माँ से कैसे बात कर रहे हैं आपके भाई? बस देवियम, माना जान भूचकर रादिका को दखना नहीं मारा था, वो तो बस मेरे लिए परेशान थी और परेशानी का कारण भी रादिका ही लिए अगर रादी का मेरे मावलों में दखल नहीं देती तो ये नोपती नहीं आती वा गोलु वा अब तू अपनी बीवी की बातों में आकर कर अपने भाई से ऐसे बहस करेगा बहस के शुडवात तुम्हारे मुन्ना ने की थी तो अपने बेटे को समझा मेरे बोलु को दोश्मान तो सुझाता देखिए आप तब लोग प्ली शान्त हो जाए हम बिल्कुल जी के हरे हमें तो लगता है देवरानी जी जान बूचकर गिरी है ताकि सब लोग हम भी साज जी पर इस तरह से चलाएं परना जरा से धक्के से इतना भारी भरकम शरीर थोड़ी ना गिर चाहेगा ऐसे कली शुप रहो कोई कुछ बोल नहीं रहा को सका मतलब यह नहीं कि तुम हम मूह में जो हैगा तुम हाँ कली रादिका ऐसी ओची हरकत करें नहीं सकती है शारी, शारी। दादी साज जी, हमसे तो बहुत बढ़ी गलती हो गई है। इतनी बढ़ी भूलू है हमसे कि हम क्या ही बताए आपको? ककी हम भूल जो गएते कि इस घर बे चाहे गलती किसी की भी हो। सुनना तो हमें हमरी साज जी को और गोलु जी को ही पड़ता है क्योंकि गोलु जी देवर जी से कम जो कमाते हैं कली, क्या बख्वास कर रही हो तुम? बिल्कुल सही कह रहे हैं, दादी साज जी बल्कि आप यह ही देख लीजे यह देखिए, इसमें भी चाची साज जी का नाम हमरी साज जी से पहले है जबकि वो इस घर के बड़ी बहु है बिल्कुल सही कह तुमने कली भी थिया बात कड़ भी है लेकिन सच है भले ही इस घर के बड़े हम है लेकिन इस घर में फैसले कमाई के हिसाब से होते हैं। भाभी अगर अगर अपको इतना ही बुरा लाग रहा है ना तो करने दीजे ना अपने बेटे गोलु को फोटग्राफी कमा लेगा वो भी दिव्यम जितने पैसे हैं। बस करो तुम दोनों क्या बस करिबुवाजी हां। जो सचे वो सची है। गोलु बेटा आज ये बात तु अच्छे से समझ ले। दिव्यम का बैग और लंच उठाका तुझे सम्मान नहीं मिलेका गोलु। अगर तुझे इज़त चाहिए तो तुझे जादा पैसे कमाने होंगे। बहुत जादा। ताई जी क्या बोल रही हैं। कहां की बात को कहां लेके जा रही हैं। और प्लीज मेरे और गोलु भया के रिष्टे में धराब लाने की कोशिश मत कीजिए। अजिए। जिव्यम ये क्या तरिका है मेरी माह से बात करने का। आप भी देखिए ना कि ताई जी कैसे बात कर रही हैं। मुझे सब दिखाई दे रहा हैं। कैसे तू रादीका की कल्पियों पर पर्दा डाल रहा है। और सब पर उंगली उठा रहा है। पूरे महले मेरा तमाशा बन गया अगर इसको मेरी मान न कुछ भोल भी दिया तो क्या गलत किया तो अरी कोलु भया हमने आपका हुनार देखा तो बस आपकी मदद करना चाहते थे और हमारा यकीन मानिये हमने प्रोफेशनल फोटग्रफी वाली साइट पे आपकी प्रोफाइल अपडेट की थी कोई इश्तिहार नहीं छपाया था अगर आपनों को यकीन नहीं है तो यह लीजे हमारा फोन चेक कर लीजे नहीं देखना है मुझे कुछ तुमने सोच भी कैसे लिया नेरा बेटा ऐसा काम करेगा लेकिन ताहिल जी कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता है तुम्हारे लिए कोई भी काम छोटा या बड़ा क्यों होगा अलवाई की बेटी जो हो और हमें गर्व है इस पात पर चुकि हमारे बापा बहुत महनत दे अपना घर चलाते हैं देवरानी जी आप कहना क्या चाहती है कि गोलु जी महनत नहीं करते नहीं भाबी हमने कब ऐसा कहा बस करो रादिका बस करो मुझे अब तुम्हारी कोई मदद नहीं चाहिए और प्लीट भगवान के लिए नेरा भला करना छोड़ दो मैं हाथ चोड़ता हूँ चाह कहा था मैंने तुम से ना दिका कहा था ना कि गोलु भाईया के काम में घुसना छोड़ दो वो सिर्थ तुम्हें अपनी बहन मानते हैं भरोसा नहीं करते तुम पर भरोसा इस बहन ने अपने भाई का तोड़ा है तिव्यम चुप करो तुम लोग क्या कर रहे हो इस गर को चिडियागर बना दिया तुम लोगों ने मा बिल्कुर सही कह रही है आप में से किसी को भी घर की चान्ती की परवा ही नहीं है और ना ही बड़ो का लिहाज रहा है आप इसके जो मन में आ रहा है वो बोले जा रहा है अरे श तोस तो लो कम से कम. दर्वाजे पर देखो, तुम लोगों ने थमाशा बना के रख दिया है. अब इस बारे में कोई बात नहीं करेगा. चलो सब लोग अंतार. जेजी, ये सब क्या हो गया? हमारे घर को किसके नजर लग गई? सबर करो, प्रभा. ये समझो कि एक बड़ा हवा का जोका है. समय भीतेगा और सब शानतों चाएगा. तुम चिद्धा मत करो. लेकिन जिजी, राधिका को बोलो की फोटोग्रफी वाली बात का जिकर नहीं उठाना चाहिए था. ये राधिका ने बहुत गलप कर दिया. तुम चिद्धा मत करने के बावचूद हमने वह ओनलाइन पेच पर गूलुपया की प्रोफाइल ढाल दिया. प्लीज आप हमें माफ कर दीजे, चाहे तो हमें डार्ट लेजे लेकिन हमसे नहराज मत होएगा, प्लीज. मुझे जो बोलना था मैं बोल चुका, और जो होना था वो हो चुका. अब उसके बार में सोच के कुई फायदा नहीं. लेकिन हम गुलुपया के साथ चीजे सुधारने की जितनी कोशिश करते हैं, वो उतनी बिगड़ती चाह रही है. राधिका, कुछ सख्मों को भरने के लिए नर्वक्त देना चाहिए. गुलुपया इस वो पुरानी वातों में इतनी वुल्जे हुआ हैं, कि वो तुमारी कोई बात नहीं मानेगे, कुछ नहीं सुनेंगे दो. राधिकार उते में सबर करो. यहलो. यहलो. की वज़े से हमारे घर में इतना बड़ा कलेश हो गया मुन्ना नहीं आज तो भीच में कुछ नहीं बुलेगा उन्हें भी बहुत कलत किया हैं हम तुछ से भी बहुत नाराज हैं आज तुछ अपनी ताई जी से इतनी हुची आवाज में बात नहीं करनी चाहिए थी अरे इतने सालों में हमारे और भाबी के बीच में तुटु मेह में तो गोती चली आई है लेकिन बात कभी इतनी नहीं बड़ी कि घर में दो चूले चलने की नौबता है यह तुम दोनों भाईयों के बीच में अनबन हो वी किनाच इस लड़की की वज़े से वो भी हो गया अब देखिए मन अतिसुन्दर दंगल प्लेपर टीवी से पहले करते हैं करते हैं करते हैं झाल झाल